आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन में किसी ऐप को अपडेट कर रहे हैं तो यहाँ पर वो ऐप अपडेट नहीं हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको अपडेट करने में पेंडिंग प्रॉब्लम आ रही है या फिर कोई और एरर, कोई और प्रॉब्लम आ रही है, तो इसे ठीक करने के लिए आप यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर से बाहर आइए। उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन। इस तरीके से ऐप्स पर आप क्लिक करिए और ऐप्स पर क्लिक करके आपको मिलेगा और ऐप्स पर क्लिक कर और ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा और ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स या फिर ऐप मैनेजमेंट। तो इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके ये वाला पेज आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर नीचे आइए और नीचे आकर आपको मिलेगा गूगल प्ले स्टोर कुछ इस तरीके से। तो गूगल प्ले स्टोर पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा और इस पेज पर आने का दूसरा तरीका है, आप अपने फ़ोन में होम स्क्रीन पर प्ले स्टोर के आइकन पर लॉन्ग प्रेस करिए, यानी कि क्लिक करके रखिए। ऊपर ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। अब नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, ओके पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज पे क्लिक करिए। नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए, ओके करिए। अब यहाँ पर आप बैक आइए, फिर से बैक आइए। अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी फ़ोन को बंद करके चालू करिए। उसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर राइट साइड में जीमेल आईडी के प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक करिए। प्रोफाइल फ़ोटो या फिर इस गोल से आइकन पे क्लिक करके नीचे सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद अबाउट पे क्लिक करिए। नीचे आकर आपको मिलेगा अपडेट प्ले स्टोर, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लिक करके प्ले स्टोर से बाहर आ जाइए और इसे फिर से रीस्टार्ट करिए। और अब चेक करिए आपके फ़ोन में ऐप अपडेट होना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।